हेलो फ्रेंड, स्वागत है आपका अपने YouTube channel NeevAcademy Official में। उम्मीद करते हैं आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी को बेटर ढंग से कर रहे होंगे। तो फ्रेंड्स, एक सूचना है आप लोगों को, उसको देना है, जो है STA की वैकेंसी का विज्ञापन कब निकलने वाला है और शैक्षणिक योग्यता क्या है इसके बारे में बताएंगे और सीटों की संख्या कितनी है इसके बारे में बताएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और ताकि जो है ऑथेंटिक जानकारी आप लोगों को मिलती रहे। ठीक है फ्रेंड्स, आइए हम लोग शुरू करते हैं क्या इसकी योग्यता है और कब इसका विज्ञापन निकलेगा, यानी कि विज्ञापन यानी कि परसों ही निकल जाएगा। ठीक है, तो आइए देखिए, इस परीक्षा का विस्तृत विज्ञापन दस दस चार दो हज़ार चौबीस से आयोग की वेबसाइट पर उपलब्ध हो रहेगा। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये तो हो गया दस को जो है आपका विज्ञापन आ रहा है और आपको करना क्या है फ्रेंड्स, इसको आप लोगों को ध्यान में रखना होगा। ठीक है, तो रिक्तियों की संख्या का विवरण देख लेते हैं, कितनी रिक्तियां हैं। तो वर्तमान में सम्मिलित राज्य कृषि सेवा परीक्षा 2024 हेतु रिक्तियों की संख्या कितनी है, दो सौ अड़सठ है। जैसे कि अंकित सर ने वीडियो बना करके एक साल पहले ही बता दिया था कि 200 प्लस सीटें रहने वाली हैं और आप लोगों को उस टाइम बताया ये भी गया था कि जो है पेपर का पैटर्न चेंज हो गया है, यानी कि ऑब्जेक्टिव होगा। शैक्षणिक अर्हता की बात करते हैं, जैसा कि ये जो है अभी जैसे कि विस्तृत विज्ञापन हेतु तो नौ शैक्षणिक अर्हता के में दिए दिया गया है। ठीक है, आयु सीमा को देख लीजिए देख लीजिएगा। चयन हेतु अभ्यर्थियों को जुलाई 2024 को 21 वर्ष की आयु अवश्य पूरी करनी चाहिए और उन्हें जो है 40 वर्ष से अधिक आयु नहीं है, यानी कि 21 वर्ष होना चाहिए और 40 वर्ष के बीच में जो है आप एग्जाम में दे सकते हैं, फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद हम फ्रेंड्स बात करते हैं ऑनलाइन आवेदन की प्रारंभिक तिथि कब होगी। तो ऑनलाइन आवेदन प्रारंभिक तिथि जो है दस चार यानी कि परसों से स्टार्ट हो जाएगी आपकी ऑनलाइन प्रक्रिया। ऑनलाइन परीक्षा शुल्क बैंक में जमा करने हेतु हो जाएगा। सबमिट के लिए दस पाँच यानी कि एक महीना का मौका मिलेगा। इसके बाद आपको देखना है इसमें, ठीक है, तो ये विज्ञापन जो है दिनांक चार छः अप्रैल को निकाला गया था। ठीक, तो फ्रेंड्स आप जो फ्रेंड्स AGTA में किन्हीं कारणवश पेट नहीं दे पाए थे तो उनके लिए फ्रेंड्स बहुत अच्छा मौका है, बहुत ही सुनहरा मौका है। आप इसके लिए जो है प्रिपेयर करिए अपने आप को अच्छे से, और क्योंकि इसमें आप अच्छे से प्रिपेयर करेंगे तो आपका गन्ना पर्यवेक्षक की जो कि चौबीस के पेट से आने की संभावना है तो आप उसमें भी एलिजिबल हो पाएंगे। ठीक है, आप हताश ना होइए और परेशान ना होइए। परेशानी की तो बात है ही है, लेकिन क्या करोगे, परेशान होकर के आपको कुछ अर्जित नहीं होगा। ठीक है, तो आपने तैयारी को अच्छे से धार दीजिए। आपकी सारी क्लासें जो है उस लेवल की STA लेवल तक सारी क्लासें दी जा रही हैं। आप क्लासों को लीजिए और नोट्स बनाइए, अच्छे से तैयार कीजिए। जो फ्रेंड्स किन्हीं कारणवश कहीं ना कहीं जॉब करते हैं, नोट्स नहीं बना पा रहे हैं, तो उनके लिए नोट्स प्रिपेयर किया गया है। तो फ्रेंड्स, वैसे फ्रेंड्स नोट्स लेना चाहते हैं तो अट्ठासी चालीस तेईस चौबीस तिरपन पर WhatsApp करके अपना नोट्स जो है परचेज कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप अपने तैयारी को अच्छे से करिए और अपनी एक सीट जो है दो सौ अड़सठ में एक सीट सुनिश्चित कीजिए। यही इन्हीं शुभकामनाओं के साथ आज का वीडियो यहीं तक रखता हूँ। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, अपने माता पिता का ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।